हेलो बच्चों, तो यहाँ पर देखिए हम लोग Sample Paper एक डिस्कस करेंगे जो कि एनएसओ का होगा, Science Olympiad का है। अगर आप लोग Science Olympiad देने जा रहे हैं क्लास फिफ्थ का, तो हम लोग पहले यहाँ पर पैटर्न देखेंगे, क्या पैटर्न रहता है, और उसके बाद देखेंगे कैसे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। तो देखिए सबसे पहली चीज़ तो ये है कि लॉजिकल रीजनिंग के टेन क्वेश्चंस आएंगे और हर एक क्वेश्चन वन मार्क का होगा। तो यहाँ पर आपके टोटल मार्क्स कितने हो गए, टेन हो गए। इसके बाद science के बेसिक जो science है आपकी ncert या कोई भी किताब आपके यहाँ चल रही हो, तो उसके जो क्वेश्चंस होंगे वो थर्टी फाइव क्वेश्चंस होंगे और हर एक क्वेश्चन थर्टी फाइव वन मार्क का है, तो ये टोटल मार्क्स हो जाएंगे थर्टी फाइव। अचीवर सेक्शन में हो सकता है match the following type question पूछे जाएं, थोड़े से टफ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये फाइव होंगे और टोटल मार्क्स इसका है थ्री, तो टोटल इसमें टोटल मार्क्स कितना हो जाएगा, फिफ्टीन। तो इसका मतलब ये हुआ आपका टोटल जो पेपर होगा वो सिक्सटी मार्क्स का होगा। ये जो पेपर है वन आवर का होगा, नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे फिफ्टी, तो थोड़ा सा स्पीड में काम करना होता है। सिलेबस देखिए, सिलेबस में क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे सेक्शन वन मतलब लॉजिकल रीजनिंग है, तो लॉजिकल रीजनिंग में भी देखेंगे क्वेश्चंस को, तो ये पैटर्न बेस्ड क्वेश्चन आएंगे, एनालॉजी बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे, ज्योमेट्रिकल शेप दिए होंगे, मिरर वाटर इमेजेस दी होंगी आपको बतानी होंगी, डायरेक्शन टेस्ट आपसे पूछा जा सकता है, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट में कोई जा रहा है तो उस तरीके से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, कोडिंग डिकोडिंग पूछी जा सकती है, क्लॉक्स एंड कैलेंडर पूछा जा सकता है। इसके बाद आते हैं science पे, जो science का सेक्शन नंबर टू है, मेन, मेन उसमें science आएगी, थर्टी फाइव क्वेश्चंस होंगे, उसको देख लेते हैं। तो इसमें एनिमल्स के बारे में, ह्यूमन बॉडी एंड हेल्थ के बारे में, plants, natural resources and Indian heritage, pollution and calamities, earth and universe, matter and material, force and energy. तो ये topics जो हैं ये आपके दिए गए हैं Sample Paper में, जो आपके science में पूछे जाएंगे। अचीवर सेक्शन में भी सेक्शन टू के ही topics होंगे, बस थोड़े से, अ, अजीब, थोड़े से टफ क्वेश्चंस हो सकते हैं, तो ज़्यादा इसको थोड़ा अच्छे से पढ़ना पड़ता है। तो चलिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या रहा है, what is the smallest number of shaded squares. तो आपसे पूछा गया यहाँ पे कितने शेडेड स्क्वायर्स होने चाहिए, कितने ऐड किए जाएं so that the line M N becomes a line of symmetry. मतलब ये जो लाइन एम एन दिखाई पड़ रही है ये लाइन ऑफ सिमेट्री हो जाए। तो चलिए ऐड करना स्टार्ट करते हैं। जैसे एक स्क्वायर हम लोग ने यहाँ ऐड कर दिया, एक स्क्वायर यहाँ ऐड कर दिया, ठीक, दो हो गया, तीन यहाँ पे तीसरा ऐड किया, चौथा यहाँ पे ऐड कर दिया स्क्वायर। अब यहाँ पर आप अगर देखेंगे तो दो स्क्वायर ऐड करने पड़ेंगे, ठीक है, तो दो स्क्वायर यहाँ ऐड कर दिए, ठीक, तो कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच और एक ये छः सिक्स हो गए, यहाँ सेवेंथ हो गया, ठीक है। इसी तरीके से इसको ऐड कर दीजिए तो एट्थ हो जाएगा। इसके बाद इस लाइन को ऐसे खींचेंगे तो यहाँ पर तीन आपको ऐड करने पड़ेंगे, तो नाइन टेन और इलेवन, तो टोटल इलेवन स्क्वायर्स को ऐड करना पड़ेगा।
अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर टू देखिए क्या कह रहा है। इसमें कहा गया dash figures have at least one line of symmetry. तो आपसे पूछा गया कौन सा ऐसा फिगर है जिसमें कम से कम एक लाइन ऑफ सिमेट्री है, मतलब एक से ज़्यादा हो सकती है, एक से कम नहीं हो सकती है। तो इसमें देखिए पहला जो फिगर है इसमें आप देख सकते हैं एक लाइन ऑफ सिमेट्री होगी कम से कम। अगर मान लीजिए फिगर को ऐसे करके कट किया जाए तो दोनों जो फिगर आपको मिलेंगे राइट और लेफ्ट वाले वो एक ही जैसे होंगे। तो वन लाइन ऑफ सिमेट्री यहाँ पर हो गई। कहीं से भी इसको हालांकि इसको कट कर सकते थे। सेकंड वाले में देखिए, सेकंड वाले में भी यहाँ पर अगर इसको बीच से ऐसे करके कट कर दिया जाएगा तो यहाँ पर भी लेफ्ट में और राइट में एक लाइन ऑफ सिमेट्री आपको मिल जाएगी, ठीक है। लेकिन यहाँ पे कोई भी लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं होगी और यहाँ पर भी कोई लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं होगी, क्योंकि जब आप इसको कट करेंगे तो देखिए बी जो आ रहा है वो अलग-अलग तरीके से कट रहा है, ठीक है। तो इसमें दो फिगर्स ऐसे हैं जिसमें एक लाइन ऑफ सिमेट्री है कम से कम। अगले पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए क्या कह रहा है, इफ बुक मीन्स वॉच। अब बुक को किसके बराबर कर दिया, वॉच के बराबर कर दिया। वॉच मीन्स बैग, वॉच को किसके बराबर कर दिया, बैग के बराबर कर दिया। बैग मीन्स पेन, बैग को बराबर कर दिया किसके, इक्वेट कर दिया है पेन के साथ में, और पेन को इक्वेट कर दिया गया है पेंसिल के साथ में। अब आपसे पूछा गया then which is used to read time. अब देखिए टाइम को पढ़ने के लिए क्या यूज करना पड़ेगा ये आपसे पूछा गया है। तो देखिए सिंपल सी बात है, यहाँ पे पहले में ही आप देख सकते हैं इसमें कहा गया बुक मीन्स वॉच, मतलब वॉच का मतलब क्या है, बुक है, ठीक है। तो बुक का मतलब क्या है, वॉच है। इसका मतलब बुक पढ़ने के लिए, मतलब, अ, समय देखने के लिए आपको क्या पढ़नी पड़ेगी, किताब देखनी पड़ेगी। तो यहाँ पर ए ऑप्शन जो है ये सही हो जाएगा। तो इस तरीके से क्वेश्चन हो जाएगा। यहाँ पर बैग ना लगा दीजिएगा, बैग गलत हो जाएगा क्योंकि वॉच का मतलब बैग दिया गया है, ठीक है, ये गलत है। अगले पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखते हैं। If your diet is deficient in citrus fruits. अब देखिए अगर आप डाइट ले रहे हैं, मतलब खाना खा रहे हैं और उसमें साइट्रस फ्रूट्स की कमी है, साइट्रस फ्रूट्स का मतलब जैसे ऑरेंज हो गया, ठीक है, नींबू हो गया, ये सब चीज़ों की अगर कमी हो रही है तो आपको कौन सी बीमारी हो सकती है, पूछा गया है कौन सी डिफिशियंसी डिजीज हो सकती है। तो साइट्रस फ्रूट्स में होता है क्या, विटामिन सी होता है, और विटामिन सी की जो डिफिशियंसी डिजीज है उसको स्कर्वी कहा जाता है। विटामिन ए की कौन सी है, विटामिन ए की जो डिफिशियंसी डिजीज है उसको नाइट ब्लाइंडनेस कहते हैं, और इसको सही करने के लिए जो हरी सब्जियां होती हैं, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स खानी चाहिए। बेरी बेरी जो है विटामिन बी की कमी से होता है। रिकेट जो है विटामिन डी की कमी से होता है, ठीक है। तो ये कौन किसकी कमी से होता है, कौन किसकी डिफिशियंसी डिजीज है, ये आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। Dash is a good conductor of electricity, तो इलेक्ट्रिसिटी का गुड कंडक्टर इनमें कौन सा है, तो रबर पुअर कंडक्टर है, ठीक है, प्लास्टिक भी पुअर है, और जो मेटल है वो क्या है, गुड कंडक्टर होता है, मतलब इलेक्ट्रिसिटी इससे पास कर जाती है। देखिए गेटवे ऑफ इंडिया, यहाँ पर दो चीज़ याद रखिएगा, एक इंडिया गेट है, ठीक है, इंडिया गेट और गेटवे ऑफ इंडिया दो चीज़ें हैं। तो अगर इंडिया गेट पूछा जाए कहाँ पर है तो आप कहेंगे दिल्ली में है, या न्यू दिल्ली पूछा जाए तो एक ही है, तो न्यू दिल्ली में है इंडिया गेट, लेकिन गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ पर है? मुंबई में है, ठीक है। किंग जॉर्ज फाइव आए थे इसी से ही, ठीक है, यहीं पे उनका एक तरीके से कह सकते हैं कि आगमन हुआ था भारत में, तो किंग जॉर्ज फिफ्थ, ठीक है, तो ये बनवाया गया था 1911 के आसपास। अगले पे आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंथ देखेंगे, which of the following are included in first class lever. अब देखिए इनमें पूछा गया कौन सा फर्स्ट क्लास लीवर में इंक्लूड होगा, ये आपको यहाँ पर बताना है। तो फर्स्ट क्लास लीवर जो है वो आपका कैंची भी हो जाएगी और ये भी हो जाएगा, क्योंकि यहाँ से बंद है और ये भी यहाँ से बंद है, तो इसको क्या कहते हैं, फर्स्ट क्लास लीवर कहते हैं। तो यहाँ पर बी ऑप्शन जो है वो सही है। यहाँ पर जो फर्स्ट क्लास नहीं क्योंकि यहाँ से बंद है, बीच से नहीं बंद है। जब बीच से बंद होता है तब उसको क्या कहते हैं, फर्स्ट क्लास लीवर कहते हैं। अगले पे आते हैं, look at the figure, it shows lunar eclipse, where will be the earth in it. अब देखिए आपको बताना है इसमें अर्थ कहाँ पर होगा, ये ल्यूनर इक्लिप्स शो कर रहा है। ल्यूनर इक्लिप्स का मतलब होता है, अगर हिंदी में देखा जाए तो इसको चंद्र ग्रहण कहते हैं, मतलब चाँद पे जो है वो परछाई आएगी किसकी, सन की, ठीक है। तो ये होगा हमारा अर्थ, मतलब अर्थ की परछाई आएगी, और ये होगा मून, ठीक है, और ये क्या हो जाएगा, सन हो जाएगा। तो सन ने रोशनी दी तो अर्थ क्या हो गया, बीच में आ गया। तो जब अर्थ बीच में आ गया और यहाँ पर आपका मून था, तो अर्थ की परछाई किस पे पड़ रही है, मून पे पड़ रही है, तो इसी को क्या कहते हैं, लूनर इक्लिप्स कहा जाता है। तो यहाँ पर आपसे क्या पूछा गया था, वेयर will be अर्थ, तो अर्थ है आपका बी पॉइंट पे, ठीक है। और पूछा जाए सी पे क्या है, तो सी पे मून है और ए पे क्या है, ए पे सन है। लेकिन मान लीजिए यहीं पे सोलर इक्लिप्स दे तो सोलर इक्लिप्स कैसे होता, तो सोलर इक्लिप्स के लिए आपको समझना है, जैसे ये सन है, ठीक है, ये आपका मून हो जाएगा और ये आपका अर्थ हो जाएगा। तो जब मून सन और अर्थ के बीच में आ जाता है तो उसको क्या कहते हैं, सोलर इक्लिप्स कहते हैं, ठीक है, सोलर इक्लिप्स कहते हैं। तब इसमें होगा क्या कि मून की परछाई जो होती है वो पड़ती है किस पे, सन पे, ठीक है। तो जब मून की परछाई सन पे पड़ती है तो उसको क्या कहता है, सोलर इक्लिप्स कहा जाता है, ठीक है। तो ये पता होना चाहिए कौन किसके बीच में आता है थोड़ा सा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसमें देखिए अचीवर सेक्शन है। अचीवर सेक्शन आपसे ऐसे ही थोड़े से टेढ़े मेढ़े क्वेश्चन पूछे जाएँगे, लेकिन आसान होते हैं, कठिन नहीं होते हैं। इसमें कहा गया है three different types of X plants, तीन डिफरेंट टाइप के प्लांट दिए हैं, X Y Z, are selected by scientist who want to document their method of seed dispersal. अब सीड को डिस्पर्स कर रहे हैं, मतलब फैला रहे हैं, फेंक रहे हैं खेतों में, ठीक है। The graph below shown the appropriate number of seedlings found at various distance around the parent plant, ठीक। तो ये आपको अलग-अलग डिस्टेंस दी गई है जहाँ तक वो पेरेंट प्लांट से सीड्स पहुँची हैं।
अब पूछा क्या गया, which option most correctly list the method of seed dispersal of each plant, ठीक है। तो सीड डिस्पर्सल का जो मेथड है वो कौन किसमें शो हो रहा है ये आपको यहाँ पर बताना है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं विंड की वजह से one two three four five six सारे के सारे दूर तक जाएगी, ठीक है। इसके बाद एनिमल जो है वो बराबर बराबर जगह तक लेके जाएंगे सीड्स को, तो ये अप्रॉक्सीमेटली एक ही है। लेकिन वाटर जो होगा या एक्सप्लोजन ये कह सकते हैं वाटर की वजह से जब भी डिस्पर्जन होता है या डिस्पर्सल होता है तो वहां पर क्या होता है, ठीक है, वहां पर भी सीड्स फैलती हैं। लेकिन अगर एक्सप्लोजन हो रहा है एक ही जगह, मान लीजिए बहुत सारी सीड्स आ गई, तो ये आपकी एक ही जगह पे सारी की सारी सीड्स आपको देखने को मिलेंगी। तो ये वाला आपका क्या है, एक्सप्लोजन मेथड है, ठीक है, ये आपका एक्सप्लोजन हो जाएगा। तो एक्सप्लोजन इसमें आप सी लगा देंगे तो बाकी आप समझ ही गए होंगे, तो इसमें सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेंथ पे आते हैं, ये हमारा आखिरा आज आखिरी सवाल रहेगा, इसको भी देख लेते हैं। इसमें कहा गया है, अब देखिए पिरामिड आपको एक दिया गया है और पिरामिड में आपको बताना है क्या क्या होगा इसमें, ठीक है। जैसे वन है, फिर टू में आपको वेजिटेबल्स दिए गए हैं, फिर थ्री भी यहीं लगा दिया गया है, डेयरी प्रोडक्ट्स दिए गए हैं, फिर सिक्स दे दिया गया है, ठीक है। तो हमारी बॉडी में अगर आप देखेंगे सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट किसकी होती है, सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट ग्रेन्स की होती है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा बड़ा इसीलिए आप देख सकते हैं जो एरिया है वो किसका है, ग्रेन्स का है। इसके बाद देखिए दूसरे नंबर पे वेजिटेबल्स है और वेजिटेबल्स के साथ साथ जो थर्ड नंबर है तो यहाँ पर क्या होना चाहिए, फ्रूट्स होना चाहिए। तो वेजिटेबल और फ्रूट की भी रिक्वायरमेंट होती है। इसके बाद डेयरी प्रोडक्ट्स जैसे मिल्क हो गया, घी हो गया, ठीक है, चीज़ हो गया, इनकी ज़रूरत होती है। इनके साथ साथ आप देखेंगे तो प्रोटीन्स की भी ज़रूरत होती है। तो यहाँ पर आप क्या लगा देंगे, फोर्थ में प्रोटीन्स लगा देंगे, ठीक है, ये प्रोटीन्स हो जाएंगे। और थोड़े बहुत ज़रूरत पड़ती है किसकी, स्वीट्स की और फैट्स की, ठीक है, स्वीट्स एंड फैट्स हो जाएगा। तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो ये बी ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछे आते हैं। बाकी अगर आप दूसरे और किसी Sample Paper को प्रैक्टिस करना चाह रहे हैं जैसे मैथ्स और सोशल science या जीके का, तो उसके लिए भी हम लोग ने प्लेलिस्ट में बनाई हुई है, प्लेलिस्ट आप जाके देख सकते हो, अपना revision अच्छे से कर सकते हैं। तो अभी फिलहाल इतना ही। Thank you very much, good bye, जय हिंद।